जिंदगी में सक्सेस पाने के लिए सबसे इसेंशियल चीज क्या है? कनेक्शंस, मनी, नॉलेज। एक कार्नेगी फाउंडेशन स्टडी ने दो फैक्टर्स खोजे। आपकी नॉलेज आपके सक्सेस का सिर्फ पंद्रह प्रतिशत एक्सप्लेन कर सकती है, बाकी पचासी प्रतिशत वो इस पर डिपेंड करता है कि आप कितनी वेल तरीके से लोगों से बात कर पाते हैं। इफेक्टिव स्पीकिंग को रेयरली सिखाया जाता है और हार्डली क्रेडिट दिया जाता है। इफेक्टिव स्पीकिंग आपको relationships बिल्ड करने, करियर इंप्रूव करने और पर्सनैलिटी डेवलप करने में हेल्प करता है। यह बुक आपको सबसे सिंपल येट इफेक्टिव टेक्निक्स सिखाएगी लोगों से डील करने के लिए। आप यह भी सीखेंगे कि एक्शंस किस तरह इफेक्टिव स्पीकिंग पर इम्पैक्ट डाल सकते हैं। Dale Carnegie, जो पब्लिक स्पीकिंग के एक प्रोमिनेंट फिगर हैं, आपको सिखाएंगे कि कैसे फ्रेंड्स बनाएं और लोगों को इन्फ्लुएंस करें। लोगों से डील करने का बिग सीक्रेट लोगों से कुछ भी करवाने का एक ही तरीका है। हाँ, आप उन्हें थ्रेटन या मैनिपुलेट कर सकते हैं, लेकिन ये तरीके इनफेक्टिव होते हैं। क्या आप चाहते हैं कि आपके एम्प्लॉयज ज्यादा प्रोडक्टिव हों? उन्हें बता दीजिए कि आप कुछ को दिन भर तक हटाने वाले हैं। क्या आपका टॉडलर मिसबिहेव कर रहा है? अपनी बेल्ट निकाल लीजिए। ऊपर दिए गए एग्जाम्पल्स डाउनराइट क्रूअल हैं और कंप्लीटली अननेसेसरी भी। इस तरह से आप अपने एम्प्लॉयज और टॉडलर को ट्रॉमेटाइज कर देंगे। इसलिए किसी भी पर्सन से कुछ करवाने का एक ही तरीका है कि आप दूसरे पर्सन को खुद वह करना चाहने पर मजबूर करें। लेकिन आप ऐसा कैसे करेंगे? हर पर्सन की कुछ वांट्स होती हैं। आप चाहते हैं एक अच्छी नाइट्स स्लीप, आप अच्छा फूड चाहते हैं, आप पैसे चाहते हैं, ये चीजें आप पा सकते हैं बिल्कुल। लेकिन फिलोसोफर्स और साइकोलॉजिस्ट्स ने एक ऐसी वांट आइडेंटिफाई की है जो किसी पर्सन को रेयरली मिलती है। फिलोसोफर जॉन ड्यूई ने इसे इंपॉर्टेंस का फीलिंग कहा। साइकोलॉजिस्ट सिगमंड फ्रॉइड के लिए यह ग्रेटनेस की डिजायर थी। किसी भी तरह से वैल्यूएबल महसूस होना हर इंसान के दिल में होता है। इसे डिनाई करने का कोई यूज नहीं है। लेखक Dale Carnegie ने अपने फादर का एग्जाम्पल दिया। उनके फादर के पास कई पिग्स और चिकन्स थे जो उनके प्राइड और जॉय थे। डेल के फादर उन्हें कंटेस्ट्स में शामिल करते थे और वह अक्सर फर्स्ट प्राइज जीतते थे। जो रिबन्स वह पाते थे वह कार्नेगी हाउसहोल्ड में डिस्प्ले किए जाते थे। जब फ्रेंड्स और फैमिली विजिट करते थे, डेल के फादर हमेशा अपने रिबन्स की बोस्ट करते थे। पिग्स और चिकन्स को रिबन्स से कोई मतलब नहीं था, लेकिन डेल के फादर को उनसे बहुत फर्क पड़ता था क्योंकि वे उन्हें इम्पोर्टेंट महसूस कराते थे। सच में ये इम्पोर्टेंस की फीलिंग लोगों को एक्सेल करने के लिए ड्राइव करती है। हालांकि ये वैलिडेशन के लिए लोगों को डेस्परेट भी बना सकती है। चार्ल्स श्वाब एक ऐसे व्यक्ति थे जो एक पर्सन की इंपॉर्टेंस की नीड को समझते थे। उन्होंने इसे अपने एडवांटेज के लिए यूज किया। चार्ल्स एक एंटरप्रेन्योर थे 1920 के दशक में उन्हें तीन हज़ार डॉलर प्रतिदिन मिलता था यूनाइटेड स्टेट्स स्टील कंपनी के प्रेसिडेंट के रूप में। चार्ल्स ना तो जीनियस थे और ना ही स्टील इंडस्ट्री में रिस्पेक्टेड फिगर। फिर भी उन्हें वह हाई पोजीशन इसलिए मिली क्योंकि चार्ल्स को लोगों से डील करना आता था। उन्होंने कैसे किया? चार्ल्स ने एक्सप्लेन किया कि लोगों से काम करवाने का सबसे बड़ा तरीका अप्रिशिएशन और एनकरेजमेंट शो करना है। चार्ल्स अपने वर्कर्स को क्रिटिसाइज नहीं करते थे, वह उन्हें गाइड करते थे कि काम प्रॉपरली कैसे करना है। जितना संभव होता चार्ल्स हार्श वर्ड्स नहीं कहते थे। हालांकि ज्यादातर लोग हमेशा क्विक होते हैं जज करने में और प्रेज करने में हेजिटेंट। उदाहरण के लिए रॉन अपनी गर्लफ्रेंड को अप्रिशिएशन नहीं दिखाता था क्योंकि वह अक्सर फॉरगेट कर जाता था। उसकी गर्लफ्रेंड हर सुबह उसके लिए मील्स प्रिपेयर करती थी जब वह वर्क पर जाने से पहले। जब एक बार वह फेल हो गई तो रॉन अपसेट हो गया। कुछ महीने बाद रॉन की गर्लफ्रेंड ने उससे ब्रेकअप कर लिया। जब आप अप्रिशिएशन शो करते हैं, लोग आपके साथ लॉन्गर रहना चाहते हैं। अगर आप हर समय क्रिटिसाइज करते हैं तो लोग आसानी से लीव कर देंगे। एक सिंपल तरीका अच्छा फर्स्ट इंप्रेशन बनाने का, जूलियन ने हाल ही में काफी पैसा अर्न किया था। उसके पास इतना मनी था कि वह हर वीकेंड पर पार्टीज होस्ट कर सकती थी। अपनी पार्टीज में जूलियन सबसे लग्जूरियस गाउन्स पहनती थी और बहुत सा एक्सपेंसिव ज्वेलरी भी। आपको लगता होगा कि जो भी उसके पार्टीज में इनवाइटेड होता था वो एंजॉय करता होगा। खाना और ड्रिंक्स बहुत डिलिशियस होते थे और जूलियन सबके साथ बात करती थी, लेकिन गेस्ट्स हमेशा थोड़ा अपसेट महसूस करते थे। इसका कारण था जूलियन का एक्सप्रेशन। वह अपने गेस्ट्स को ऐसे देखती थी जैसे वह सभी से बेटर है और कभी स्माइल नहीं करती थी। एक्शंस वर्ड्स से लाउडर बोलते हैं। एक स्माइल के बारे में भी यही कहा जा सकता है। बिना वर्ड्स के भी एक स्माइल बड़ी खुशी दिखा सकती है। एक जेन्युइन स्माइल के कई बेनिफिट्स साइंटिफिकली प्रूव किए गए हैं। यह बात जेम्स मैककोनेल, जो यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन में साइकोलॉजिस्ट हैं, ने एक्सप्लेन की। मैककोनेल ने बताया कि एक स्माइल आपकी लाइफ के हर एस्पेक्ट को अफेक्ट कर सकती है। यह आपको कुछ भी ज्यादा इफेक्टिवली सेल करने में हेल्प कर सकती है। यह आपको हैप्पियर चिल्ड्रन रेज करने में भी मदद कर सकती है। यह इन्फॉर्मेशन बताती है कि एनकरेजमेंट पनिशमेंट से कहीं ज्यादा इफेक्टिव है। लोग एक स्माइल को परसीव कर सकते हैं, भले ही वह फेस टू फेस बात न कर रहे हों। रॉबर्ट, जो एक कंप्यूटर कंपनी के मैनेजर थे, ने अपनी कहानी रिकॉल की एक आइडियल कैंडिडेट को ढूंढने के बारे में। उन्होंने कई फोन इंटरव्यूज स्माइल के साथ कंडक्ट किए। रॉबर्ट एक ऐसा पर्सन ढूंढ रहे थे जिसके पास कंप्यूटर साइंस में डॉक्टरेट हो और जो आईटी डिपार्टमेंट को लीड कर सके। पेनेलोप, जो एक ग्रेजुएटिंग डॉक्टरेट थी, आइडियल कैंडिडेट थी। चूंकि उसके क्वालिफिकेशन इंप्रेसिव थे, कई कंपनियों ने उसे हायर करने की कोशिश कर रही थीं।
रॉबर्ट ने होप ऑलमोस्ट लूज कर दी थी। दूसरी कंपनीज काफी बड़ी और ज्यादा हाई पेइंग थीं रॉबर्ट की कंपनी से, लेकिन रॉबर्ट को सरप्राइज हुआ जब पेनेलोपी ने उसकी जॉब ऑफर एक्सेप्ट कर ली। जब पूछा गया कि पेनेलोपी ने रॉबर्ट के साथ काम क्यों चुना तो उसका आंसर इंटरेस्टिंग था। पेनेलोपी ने बताया कि दूसरी कंपनीज उससे एक कोल्ड फॉर्मल टोन में बात कर रही थीं, वहीं रॉबर्ट उनसे बात करने के लिए ईगर और हैप्पी लग रहे थे। पेनेलोपी को ऐसा महसूस हुआ कि रॉबर्ट जेन्युइनली चाहते थे कि वह टीम ज्वाइन करे। पेनेलोपी रॉबर्ट का एक्सप्रेशन नहीं देख सकती थी क्योंकि वे फोन पर बात कर रहे थे, लेकिन वह जानती थी कि बातचीत के दौरान रॉबर्ट हमेशा स्माइल कर रहे थे। इसलिए एक अच्छा फर्स्ट इंप्रेशन बनाने का की है स्माइल करना। अगर आप स्माइल नहीं करना चाहते हैं तो खुद को स्माइल करने के लिए फोर्स करें। एक हैप्पी ट्यून हम करें या खुद से गाना गाएं। एक्ट करें जैसे आप हैप्पी हैं। यह आपको सच में हैप्पी बना सकता है। एक आसान तरीका अच्छा कॉन्वर्जेशनलिस्ट बनने का, Dale Carnegie के पास कॉन्वर्जेशंस की अपनी फेयर शेयर थी। हर कोई उनसे बात करना चाहता था। एक महिला, फ्रैनी, एक पार्टी में डेल से मिली। उसे पता था कि डेल अक्सर ट्रैवल करते हैं। फ्रैनी ने उनसे उन कंट्रीज के बारे में पूछा जहां वह गए थे। डेल ने जब अफ्रीका के अपने एडवेंचर्स रिकॉल किए तो फ्रैनी ने बहुत इंथुजियाज्म शो किया। उसने कहा कि वह और उसके हस्बैंड हाल ही में अफ्रीका ट्रिप से वापस आए थे। डेल ने भी वहां के एक्सपीरियंसेस के बारे में पूछा। फ्रैनी ने 45 मिनट तक बात की। उसने डेल से उनके ट्रिप्स के बारे में फिर कभी नहीं पूछा। उनकी कॉन्वर्सेशन के एंड में फ्रैनी ने डेल से कहा कि वह एक ग्रेट टॉकर थे। एक और पार्टी में डेल एक बॉटनिस्ट विक्टर से मिले। डेल उनसे बात करना चाहते थे क्योंकि उनके घर में एक छोटा गार्डन था। विक्टर ने डेल के सभी प्लांट्स और वेजिटेबल्स से जुड़े क्वेश्चंस का आंसर दिया। विक्टर ने एग्जॉटिक प्लांट्स और एक्सपेरिमेंट्स के बारे में भी एक्सप्लेन किया जो उन्होंने किए थे। रात के अंत तक विक्टर ने उनकी कॉन्वर्सेशन का लगभग 90 प्रतिशत हिस्सा बोला, लेकिन विक्टर ने कहा कि डेल सबसे इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशनलिस्ट थे जिनसे वह कभी मिले थे। इंसान अक्सर ऐसे ही होते हैं। जब एक पर्सन आपको पूरी अटेंशन देता है तो वह आपको स्पेशल महसूस कराता है। एक्टिव लिसनिंग एक बेस्ट फॉर्म है फ्लैटरी की जो एक पर्सन दे सकता है। वहीं जो लोग खुद में अब्जॉर्ब्ड रहते हैं वे यूजुअली वो होते हैं जिन्हें हम डिसलाइक करते हैं। कोई भी ऐसा पर्सन पसंद नहीं करता जो बार बार स्पीकर को इंटरप्ट करता है। ऐसे लोग अपने बारे में हाईली सोचते हैं। वे एरोगेंट और सेल्फिश होते हैं। एक अच्छा कॉन्वर्सेशनलिस्ट बनने के लिए दूसरे पर्सन की बातें सुनें, केवल रिप्लाई देने के लिए नहीं सुनें। इंटरेस्टिंग बनने के लिए आपको उस पर्सन में इंटरेस्टेड होना पड़ेगा जिससे आप बात कर रहे हैं। आप आर्ग्यूमेंट में जीत नहीं सकते। Dale Carnegie खुद को एक नोटोरियस आर्ग्यूअर मानते थे। वह अपने ब्रदर के साथ हर चीज पर आर्ग्यू करते थे जब वह छोटे थे। कॉलेज में डेल ने डिबेटिंग कॉन्टेस्ट्स ज्वाइन किए। डेल को आर्ग्यूइंग इतना पसंद था कि उन्होंने न्यूयॉर्क में डिबेटिंग और आर्ग्यूमेंटेशन पढ़ाया।
एक डिनर पार्टी में उन्होंने अपनी आर्ग्यूमेंट्स की लव शो की। यह एक एक्स्ट्रावेगेंट पार्टी थी जिसमें कई इंपॉर्टेंट लोग शामिल थे। एक व्यक्ति ने एक फनी स्टोरी बताना शुरू किया। अंत में उसने एक क्वोट कहा जो बाइबल से था। डेल को तुरंत पता चला कि वह गेस्ट गलत था। वह क्वोट बाइबल से नहीं बल्कि शेक्सपियर से था। डेल को इस बात का सौ प्रतिशत सुनिश्चित था। उन्होंने सभी के सामने उस व्यक्ति की गलती पॉइंट आउट की, लेकिन गेस्ट ने हार नहीं मानी। उसने कहा कि उसे श्योर था कि क्वोट बाइबल से था। डेल को बहुत अपसेट हुआ। उन्होंने फ्रैंक से हेल्प मांगी, जो डेल के फ्रेंड थे और शेक्सपियर के लाइफ और वर्क्स को स्टडी कर चुके थे। फ्रैंक ने डेल का साइड लेने के बजाय टेबल के नीचे डेल को किक किया। फ्रैंक ने बाकी गेस्ट से कहा कि स्टोरी टेलर सही था, क्वोट सच में बाइबल से था। पार्टी खत्म होने के बाद डेल ने फ्रैंक से कन्फ्रंट किया। फ्रैंक ने एडमिट किया कि डेल सही थे, वह क्वोट शेक्सपियर के प्ले हैमलेट से था। लेकिन फ्रैंक ने समझाया कि उन्होंने स्टोरी टेलर का साइड इसलिए लिया क्योंकि वे पार्टी में थे। उस आदमी को प्रूव गलत करने का क्या फायदा होता? वह एम्बेरस्ड हो जाता और बाकी सब अनकंफर्टेबल हो जाते। सबसे बुरा तो यह होता कि बाकी गेस्ट्स को उसके लिए सॉरी फील होता। बेस्ट तरीका आर्ग्यूमेंट जीतने का यही है कि इसे अवॉइड करो। हर आर्ग्यूमेंट हेल्थी डिस्कशन तक नहीं पहुंचता। अक्सर जो लोग इसमें इन्वॉल्व्ड होते हैं वे एक दूसरे से हेट करने लगते हैं। तो जब आप आर्ग्यूमेंट से बच नहीं सकते तब क्या करें? पैट्रिक का केस ले लो। पैट्रिक अपना करियर ट्रक्स बेचकर बनाना चाहते थे, लेकिन वह इसमें अच्छे नहीं थे। एक क्लाइंट आता और बातचीत शुरू होती, लेकिन जब भी क्लाइंट उसके प्रोडक्ट्स के बारे में कुछ नेगेटिव कहता, पैट्रिक अपसेट हो जाते थे। पैट्रिक ने उन सभी कस्टमर से आर्ग्यू किया जिन्होंने उसके ट्रक्स के फ्लॉज बताए। यह उसके बिजनेस के लिए बैड था क्योंकि पैट्रिक कुछ भी सेल नहीं कर पाते थे। इसलिए पैट्रिक ने Dale Carnegie से मदद मांगी। डेल ने समझाया कि वह हमेशा आर्ग्यूमेंट्स में जीत नहीं सकते। पहले तो पैट्रिक अपसेट हो गए और फिर से आर्ग्यू करने लगे। डेल ने पैट्रिक से अग्री किया और डेल के अग्रीमेंट से पैट्रिक को एक वैल्यूएबल लेसन मिला। अगले दिन पैट्रिक ने इस लेसन को प्रैक्टिस में अप्लाई किया। एक कस्टमर उसके स्टोर में आया और पैट्रिक के ट्रक्स देखने लगा। जो उसने देखा उससे कस्टमर इम्प्रेस्ड नहीं हुआ। उसने पैट्रिक से कहा कि जो दूसरे ट्रक स्टोर्स उसने विजिट किए थे उनके मॉडल्स ज्यादा अच्छे थे। अब पैट्रिक आसानी से उस आदमी से आर्ग्यू कर सकते थे, वह चिल्ला सकते थे और कस्टमर को लायर कह सकते थे, लेकिन पैट्रिक को याद था कि वह हर आर्ग्यूमेंट जीत नहीं सकते। इसके अलावा आर्ग्यू करने से एक पोटेंशियल सेल लूज हो सकता था, इसलिए पैट्रिक ने कस्टमर से अग्री किया। कस्टमर शॉक्ड और स्पीचलेस हो गया। हॉट टेम्पर्ड लोग हमेशा फाइट एक्सपेक्ट करते हैं।
उन्हें यह नहीं लगता कि लोग उनसे अग्री करेंगे, लेकिन यही पैट्रिक ने किया। उन्होंने अग्री किया कि दूसरे स्टोर के ट्रक्स कूलर थे। इस तरह उन्होंने कस्टमर के साथ आर्ग्यूमेंट अवॉइड किया। अब पैट्रिक ने बातचीत को अपने ट्रक्स की तरफ मोड़ा। शुरू में कस्टमर ने ध्यान नहीं दिया, लेकिन बाद में उसने सुना और पैट्रिक के एक ट्रक को खरीद लिया। कभी कभी साइलेंट रहना और दूसरे पर्सन से अग्री करना बेहतर होता है। इससे अननेसेसरी कॉन्फ्लिक्ट अवॉइड होता है और नई दोस्ती बनती है। इसीलिए शांत रहो और अपनी बैटल्स वाइजली चूज करो। कोशिश करो कि चीजों को दूसरे पर्सन के पर्सपेक्टिव से देखो। जब कुछ भी काम न करे तो यह तरीका अपनाएं। एल स्मिथ न्यूयॉर्क के एक फॉर्मर गवर्नर थे। अपने टर्म के दौरान उन्हें एक बड़ा डिलेमा फेस करना पड़ा। सिंग सिंग एक नोटोरियस करेक्शनल फैसिलिटी का कोई वार्डन नहीं था। इस फैसिलिटी में सबसे ट्रबलसम इनमेट्स और हॉरिफाइंग स्कैंडल्स थे। कई लोगों ने सिंग सिंग के नए वार्डन बनने के लिए एल स्मिथ का ऑफर रिजेक्ट कर दिया। यह एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। सबसे लंबे टाइम तक इस पोजीशन पर रहे वार्डन केवल तीन हफ्तों तक टिक पाए थे। जिन कैंडिडेट्स को एल ने एम किया था, उनमें से एक प्रिजन गार्ड लुइस लॉज था। एल को पता था कि लुइस इस ऑफर को टर्न डाउन कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने लुइस को पुश नहीं किया या उन्हें माइंड बदलने के लिए बेग नहीं किया। इसके बजाय एल ने लुइस को स्माइल की और उनके फियर्स से अग्री किया। उन्होंने समझाया कि डरना नेचुरल है, वार्डन की पोजीशन टफ है, केवल सही पर्सन ही यह जॉब एक्सेप्ट करेगा और वहां टिक पाएगा। बस इस स्टेटमेंट ने लुइस का माइंड पूरी तरह से बदल दिया। उन्होंने सिंग सिंग के वार्डन की रोल एक्सेप्ट की और 20 साल तक वहां रहे। लुइस के लीडरशिप के तहत फैसिलिटी की नेगेटिव रेप्यूटेशन बदल गई। मनी लोगों को मोटिवेट करने वाली एकमात्र चीज नहीं है। बेस्ट मोटिवेटर यह है कि लोगों को यह अपॉर्चुनिटी दी जाए कि वे खुद को एक्स्ट्रॉर्डिनरी चीज का हिस्सा प्रूव कर सकें। इसी ने लुइस को सिंग सिंग का वार्डन बनने के लिए एनकरेज किया। इतनी कंट्रोवर्शियल फैसिलिटी को रन करना चैलेंजिंग होता, लेकिन लुइस ने यह रोल इसलिए अपनाया क्योंकि इससे उन्हें पहले के वार्डन से बेटर बनने की चुनौती मिली। तो अगर मनी किसी को मोटिवेट नहीं कर सकती तो उन्हें चैलेंज करें। क्या आपके एम्प्लॉयज अनप्रोडक्टिव हैं? उनके लिए एक मिनी कंपटीशन क्रिएट करें। क्या आपके बच्चे चोर्स करने से मना करते हैं? गेम्स सोचिए और जो जल्दी फिनिश करे उसे प्राइजेस दीजिए। विनिंग का थॉट सबसे अनविलिंग लोगों को भी पार्टिसिपेट करने के लिए मोटिवेट कर सकता है। कैसे करें? क्रिटिसाइज और फिर भी नफरत न पाएं। आपने चार्ल्स श्वाब के बारे में अर्ली चैप्टर्स में सुना होगा। उन्हें अमेरिका की सबसे बड़ी स्टील कंपनी का प्रेसिडेंट बनाया गया था। इसका रीजन था कि वह लोगों को हैंडल करना जानते थे। चार्ल्स के पास उन एम्प्लॉईज से डील करने का इफेक्टिव तरीका था जो रूल्स फॉलो नहीं करते थे। एक दिन चार्ल्स स्टील साइट के आसपास वॉक कर रहे थे। नो स्मोकिंग के साइन साइट पर हर जगह थे। फिर भी चार्ल्स ने एम्प्लॉईज को हर जगह स्मोकिंग करते देखा। क्या उन्होंने उन लोगों को कन्फ्रंट किया और उन पर चिल्लाए? क्या उन्होंने उन्हें फायर करने की धमकी दी? नहीं। यह रहा एक और एग्जाम्पल।
पब्लिक ऑफिशियल्स अक्सर अपने सब्जेक्ट से डिस्कनेक्टेड महसूस होते हैं। उन्हें अपने लोगों से कोई कनेक्शन महसूस नहीं होता। इसका रीजन यह था कि असिस्टेंट और बॉडीगार्ड्स ऑफिशियल और लोगों के बीच एक बैरियर बना देते थे। कार्ल लैंगफर्ड, जो फ्लोरिडा के फॉर्मर मेयर थे, इसे अप्रूव नहीं करते थे। वह चाहते थे कि लोग उन्हें कभी भी अप्रोच कर सकें। इसीलिए कार्ल ने अपने ऑफिस का डोर हटा दिया ताकि उनकी ओपन डोर पॉलिसी और भी ऑब्वियस हो सके। चार्ल्स श्वाब और कार्ल लैंगफर्ड में क्या कॉमन था? उन्हें कुछ प्रॉब्लम्स को केयरफुली हैंडल करना था। अगर उन्होंने मैसअप किया तो बहुत से लोग उनसे नफरत करते, लेकिन उनका सोल्यूशन काफी सिंपल और हाईली इफेक्टिव था। उन्होंने बस बट को एंड से रिप्लेस कर दिया। फिर से चार्ल्स की प्रॉब्लम पर जाएं। साइट पर स्मोक करना कंपनी के रूल्स के खिलाफ था। अगर वह उन्हें डांटते तो एम्प्लॉयज उन्हें एनिमी समझते। इसलिए चार्ल्स ने जेंटली उन लोगों को अप्रोच किया जो स्मोक कर रहे थे। उन्होंने कहा, मैं समझता हूं कि आप लोगों को रिलैक्स करने की जरूरत है और मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप यह बाहर जाकर करेंगे। चार्ल्स श्वाब ने हर आदमी को एक सिगरेट दी। वहीं कार्ल लैंगफर्ड नहीं चाहते थे कि ऐसा लगे कि असिस्टेंट्स और बॉडीगार्ड्स गलती पर थे। जब उन्होंने ऑफिस का डोर हटाया तो कार्ल ने अपने स्टाफ से कहा, मैं अप्रिशिएट करता हूं कि आप लोग कितना हार्ड वर्क करते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप मेरी न्यू पॉलिसी को फॉलो करें। लोग बट सुनना पसंद नहीं करते। इससे ऐसा लगता है जैसे आप कुछ गलत कर रहे हों। बट का टोन क्रिटिकल होता है। इसके अलावा बट के बाद आने वाले सभी वर्ड्स को आप रिजेक्ट कर देते हैं। फॉर इंस्टेंस, एक मॉम अपने बच्चे को हार्डर स्टडी करने के लिए कहना चाहती है। मॉम कहती है, हनी, मैं देख रही हूं कि तुम बेटर कर रहे हो, गुड जॉब, बट मुझे लगता है कि तुम्हें और ज्यादा हार्डवर्क करना चाहिए। जब बच्चा यह सुनता है तो वह डिस्करेज्ड हो जाएगा। फिर से बट एक क्रिटिकल साउंड देता है। बच्चा अपनी माँ की कॉम्प्लीमेंट को नहीं सुनेगा। इसका रीजन यह है कि बट का टोन मीन और नेगेटिव लगता है। इसके बजाय मॉम बट को एंड से रिप्लेस कर सकती है। फॉर एग्जाम्पल, गुड जॉब इस सेमेस्टर पर तुम्हारे ग्रेड्स के लिए स्वीट हार्ट, मुझे तुम पर बहुत प्राउड है और अगर तुम इन ग्रेड्स को मेंटेन रखोगे तो तुम अपनी क्लास में फर्स्ट आओगे। हमेशा एक एनकरेजिंग टोन यूज करें। जैसे ही किसी को यह फील होता है कि उसे क्रिटिसाइज किया जा रहा है, वह डिमोटिवेटेड हो जाता है। इसके अलावा एक बड़ा चांस होता है कि वह आपको सुनना बंद कर दे। गलती को सुधारना आसान दिखाएं। जोनाथन ने हाल ही में अपनी गर्लफ्रेंड मेसी को प्रपोज किया। ये कपल शादी करने और एक फैमिली स्टार्ट करने के लिए बहुत एक्साइटेड था। उनकी शादी के पार्ट के तौर पर कपल अपने लव्ड वंस के सामने डांस करेगा, लेकिन एक प्रॉब्लम थी। जोनाथन को डांसिंग बिल्कुल नहीं आती थी। वह आसानी से डांसिंग लेसन्स ले सकते थे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, और वही उन्होंने किया।
लेकिन जॉनथन के फर्स्ट डांसिंग टीचर बहुत मीन थे। उन्होंने कहा कि जॉनथन बहुत ऑफुल थे और लगातार मिस्टेक्स करते रहते थे। जॉनथन को बहुत डिस्करेज फील हुआ और उन्होंने दूसरे डांसिंग टीचर को हायर किया। जॉनथन को पता था कि वह एक्सेलेंट डांसर नहीं थे, लेकिन उन्हें लगा कि वह थोड़ा इम्प्रूव कर सकते हैं। दूसरे डांस टीचर अलग थे। उन्होंने हमेशा जॉनथन को भरोसा दिलाया, चाहे उसने कितनी भी मिस्टेक्स की हों। बताने के बजाय दूसरे टीचर ने जॉनथन की सही चीजों की तारीफ की। धीरे धीरे जॉनथन को अपने डांसिंग स्किल्स पर कॉन्फिडेंस आने लगा। दूसरे टीचर ने जॉनथन को उनके लेसन्स का इंतजार करवाया। अब जॉनथन को उम्मीद थी कि वह वेडिंग में खुद को बेवकूफ नहीं बनाएगा। क्रिटिसिज्म किसी भी इंसान की इच्छा को तेजी से खत्म कर सकता है। अगर आप बच्चे को कहें कि उसकी ड्राइंग खराब है तो वह फिर कभी पेंसिल नहीं उठाएगा। अगर आप किसी एम्प्लॉई को कहें कि वह हमेशा गलत है तो वह कभी भी अपनी पूरी कोशिश नहीं करेगा। इसलिए क्रिटिसिज्म के बजाय एनकरेजमेंट का उपयोग करें। अगर व्यक्ति फेल हो जाए तो इस बात को बड़ा मुद्दा न बनाएं। उन्हें फिर से कोशिश करने को कहें और उनकी सही एक्शंस की तारीफ करें। यही जॉनथन के दूसरे टीचर ने किया। इस छोटे से बदलाव ने जॉनथन को वेडिंग में अच्छी तरह से डांस करने का कॉन्फिडेंस दिया। निष्कर्ष। पहली बात, आपने सीखा कि लोगों के साथ डील करने का बड़ा सीक्रेट क्या है। यह सीक्रेट है कि आप लोगों को वह काम कैसे करवाते हैं जो आप चाहते हैं। यह आप करते हैं उनकी इंपॉर्टेंस का एहसास बढ़ाकर। आपको व्यक्ति का मोराल बढ़ाना होता है। एनकरेजमेंट एक इफेक्टिव टूल है। अगर आप किसी की तारीफ करेंगे तो वह आपकी बात मानेगा। वहीं अगर आप क्रिटिसिज्म करेंगे तो वह व्यक्ति वह काम बंद कर देगा। दूसरी बात, आपने सीखा कि पहली बार मिलने पर अच्छा इंप्रेशन कैसे बनाया जाता है। यह सिंपल है, उस व्यक्ति को स्माइल करें। एक स्माइल आपको वार्म और अप्रोचेबल बनाती है। यह दूसरे व्यक्ति को भी आराम महसूस कराती है। भले ही वह आपकी स्माइल न देख सके, आपकी आवाज़ के टोन से उसे पता चल जाएगा कि आप स्माइल कर रहे हैं। इसलिए हर कॉन्वर्जेशन में हमेशा स्माइल बनाए रखें। तीसरी बात, आपने सीखा कि एक अच्छा कॉन्वर्जेशनलिस्ट कैसे बनते हैं। आपको अटेंटिव लिसनर बनना होगा। सवाल पूछें और ध्यान से सुनें, पूरी अटेंशन दें और टॉपिक में इंटरेस्ट दिखाएं। चौथी बात, आपने सीखा कि आर्ग्यूमेंट जीतना असंभव है। आर्ग्यूमेंट से हर हाल में बचें। ये आपके और दूसरे व्यक्ति के बीच गुडविल को बर्बाद कर सकता है। अगर आप किसी आर्ग्यूमेंट में फंस भी जाएं तो धीरे धीरे दूसरे व्यक्ति से सहमत हो जाएं। आर्ग्यूमेंट हारना एक व्यक्ति का गुडविल खोने से बेहतर है। पांचवी बात, आपने सीखा कि किसी व्यक्ति को कैसे कन्विंस किया जाए। अगर कोई व्यक्ति किसी टास्क से डरा हुआ है या क्वाइट करने वाला है तो आप उसे चुनौती देकर उसका माइंड बदल सकते हैं। सिर्फ पैसा हमेशा काम नहीं करता। उन्हें बताएं कि जॉब कितना महत्वपूर्ण है।
उनकी अचीवमेंट्स की तारीफ करें, चाहे वो कितनी भी स्मॉल क्यों ना हो। लास्टली, आपने सीखा कि किसी को क्रिटिसाइज किए बिना कैसे करेक्ट करें। फिर से क्रिटिसिज्म व्यक्ति को डीमोटिवेट कर सकता है। इसके बजाय उनकी सही एक्शंस पर ध्यान दें। लाइफ का एक अनडिनाइबल फैक्ट है कि यह विभिन्न सोशल इंटरेक्शन से बनती है। इन टिप्स के माध्यम से आप जीवन में बहुत आगे जाएंगे और लोगों के साथ अच्छे relationships बनाएंगे।